मैं यवतमाल का रुख करूंगी जहां से लाइव हमारे साथ Rajeev Ranjan जुटे हुए हैं। राजीव, वहां का मौसम जितना सुहाना लग रहा है आपके पीछे, लेकिन सियासत उतनी ही गर्म इस बटेंगे कटेंगे पर लगातार होती नजर आ रही है। राजीव, तो मैं समझना चाहूंगी, अगर UP के संदर्भ में देखा जाए तो लोकसभा चुनाव का एक बड़ा डेंट जो UP से bjp को मिला है, उसी की काट विपक्ष के आरक्षण संविधान की काट को उस जाति तुष्टिकरण के नाम पर अब धार्मिक ध्रुवीकरण की जो ये राजनीति शुरू हुई है, क्या अब कंफ्यूजन में दिख रही है क्या bjp कि बटेंगे कटेंगे पर पहले yogi adityanath, फिर आरएसएस का भी समर्थन, पीएम का भी समर्थन मिला, लेकिन अब नेता ही इस, पहले महाराष्ट्र में ये तस्वीर थी, अब UP से भी, वो भी UP में भी Yogi की ही टीम से ये बयान सामने आ रहे हैं। Keshav प्रसाद मौर्य, एक बार फिर वही मतभेद की तस्वीर उठने लगी है, लेकिन इस बटेंगे कटेंगे को लेकर ये राजनीति कहां जाती हुई नजर आ रही है?
देखिए, महाराष्ट्र में तो अगले 36 घंटों में <clears throat> चुनाव प्रचार खत्म हो जाएगा 18 तारीख को। महाराष्ट्र में बटेंगे तो कटेंगे नारा बहुत ज़्यादा असर कर रहा हो चुनाव में, ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन जहाँ तक uttar pradesh की बात है, देखिए, जब से yogi adityanath मुख्यमंत्री बने हैं तब से Keshav प्रसाद मौर्य उनकी बहुत बातों पर असहमति सार्वजनिक तौर पर दिखा चुके हैं। दरअसल Keshav प्रसाद मौर्य का भी दर्द 2017 का है, जब वो प्रदेश अध्यक्ष थे और 300 से ज़्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत करके आई। और प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते कई बार विपक्ष में, विधानसभा में विपक्ष का नेता या प्रदेश अध्यक्ष स्वाभाविक तौर पर मुख्यमंत्री का उम्मीदवार होता है, लेकिन केंद्रीय नेतृत्व ने तय किया yogi adityanath को सीएम बनाने का, और वो एक टीस Keshav मौर्य के जो दिल में है वो अक्सर से उभर के सामने आती है। और 2022 का विधानसभा चुनाव वो खुद भी हार गए। तो अगर आप उस तरीके से देखें तो किसी एक मसले पर नहीं, तमाम मसलों पर अपनी असहमति दर्ज कराने वाले yogi adityanath से सार्वजनिक तौर पर Keshav प्रसाद मौर्य uttar pradesh के अकेले नेता हैं जो कम से कम yogi adityanath के फैसलों पर, उनके नारों पर अगर उनकी असहमति है तो उसे वो सार्वजनिक तौर पर जाहिर करने में कोई गुरेज नहीं करते। मानस ने तमाम ऐसे उदाहरण दिए अभी जो हालिया पब्लिक सर्विस कमीशन के 2 दिन के एग्जाम को लेकर के था। अगर सबसे पहले भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, क्या इकलौते भाजपा सरकार या संगठन का कोई नेता उन छात्रों के समर्थन में बोलने के लिए आगे आया तो वो Keshav प्रसाद मौर्य है। और अभी नहीं, ये बयान आप फूलपुर का जो अभी आप दिखा रही हैं, इससे पहले ही yogi adityanath के बयान देने के मुझे लगता है 24 या 48 घंटे के भीतर ही Keshav प्रसाद मौर्य ने सार्वजनिक तौर पर कह दिया था कि बटेंगे तो कटेंगे भारतीय जनता पार्टी का नारा नहीं है। तो और फूलपुर जो सीट है वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग इसलिए है कि फूलपुर ही वो लोकसभा सीट है जिससे पहली बार Keshav प्रसाद मौर्य खुद लोकसभा का चुनाव लड़े थे और वो जब प्रदेश अध्यक्ष बने और डिप्टी सीएम बने और जब उनका इस्तीफा हुआ तो फूलपुर की वो सीट बाय इलेक्शन में लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी हार गई। तो Keshav प्रसाद मौर्य की जो खाली की हुई सीट थी वो भी हार गई। 2022 में वो खुद का भी चुनाव हार गए। yogi adityanath जो 9 विधानसभा के उपचुनाव हैं उसमें उनकी प्रतिष्ठा का प्रश्न ही नहीं सिर्फ इन्वॉल्व है, बल्कि आगे के उनके राजनीतिक करियर की दशा और दिशा भी इसमें इन्वॉल्व है। क्योंकि वैसे तो आमतौर पर उपचुनाव, आप नतीजे देखिएगा उपचुनाव के, आमतौर पर उपचुनाव जो है वो सरकार का चुनाव ही माना जाता है, लेकिन तब भी पिछली बार का जो लोकसभा का चौंकाने वाला रिजल्ट आया है उससे विपक्ष को एक उम्मीद और एक ताकत दिखाई दे रही है। और देखिए महाराष्ट्र में तो मैं आपको बता सकता हूं कि कोई बड़े से बड़ा आदमी भी नहीं बता सकता कि चुनाव किधर जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो गठबंधन है, मैं रोज ये बात कहता हूं, वो गठबंधन एक तरह से एकजुट होकर लड़ता ना इधर का दिखाई दे रहा है ना उधर का दिखाई दे रहा है। सारी पार्टियां अपने अपने लिए ज्यादा से ज्यादा सीटें लेना चाहती हैं ताकि स्थिति 23 तारीख के बाद ही क्लियर हो कि कौन किधर रहेगा नहीं रहेगा। लेकिन uttar pradesh के 9 विधानसभा उपचुनाव में एकदम फाइट आमने सामने अखिलेश और yogi adityanath की है। तीसरी शक्तियां वहां कहीं पर दिखाई नहीं दे रही हैं। और अगर विधानसभा जो लोकसभा का चुनाव हुआ था उसके आधार पर इन विधानसभाओं में आप देखेंगी तो 4 सीटों पर भाजपा को बढ़त मिली थी और 5 सीटों पर samajwadi party को बढ़त मिली थी। और अभी जो फूलपुर की सीट है, अभी जो चुनाव वहां पर हुआ तो वहां लोकसभा में सबसे कम मार्जिन की uttar pradesh में जो सीटें लोकसभा में bjp जीती वो फूलपुर की सीट थी। और फूलपुर सीधे सीधे Keshav मौर्य से जुड़ता भी है, उनका लोकसभा क्षेत्र रहा है और वो उसी इलाके के रहने वाले भी हैं। और फूलपुर में इंटरेस्टिंग बात यह है कि bjp विद इन bjp भी लड़ रही है। उसका कारण ये है कि केसरी देवी पटेल पूर्व सांसद थी, पहले सांसद थी, उनका टिकट काट करके जिनको टिकट दिया गया लोकसभा का, उसी केसरी देवी पटेल के बेटे को अब टिकट दिया गया है। और लोकसभा चुनाव में कहा जाता है कि टिकट कटने से नाराज वो पूर्व प्रत्याशी और उनका परिवार था, तो bjp के भीतर भी वहां पर एक आपस की भी लड़ाई है। कुल मिलाकर विधानसभा उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से yogi adityanath ही पूरे प्रचार की पूरे ताकत लगाकर और बटेंगे तो कटेंगे के नारे पर ही आधारित है उनका पूरा ये 9 का 9 विधानसभा उपचुनाव। तो देखना ये भी दिलचस्प होगा कि 20 तारीख को मतदान और 23 तारीख को नतीजे uttar pradesh के कैसे आते हैं। महाराष्ट्र में yogi adityanath के नारे का कहीं कोई असर मुझे दिखाई नहीं दिया।
बिल्कुल, तो यहाँ पर अब इंटरेस्टिंग जो सिचुएशन है, यहाँ पर वाकई में UP के उपचुनावों में 9 सीटें एक तरफ है, वहाँ 288 सीटें हैं और दोनों का जो रोमांच है बराबर बना हुआ है। ठीक है, आप लगातार बने रहेगा राजीव, मैं आपके पास वापस लौटूंगी।